सत्नाम वाहि गुरू साहिब जीयो पुगत ग्यान दयापंडारण कट कट वा जहनाद आप नाथ नाथी सब जांकी रिद शिद अवरां साद पुगत ग्यान दयापंडारण कट कट वा जहनाद आप नाथ नाथी सब जांकी रिद शिद अवरां साद संजोग विजोग दुएकार चलावें लिखे है आवें पाग आदेश ते से आदेश आदेश आदे नीले अनादे अनाखत जुग जुग एक को वेश आदेश ते से आदेश आदे अनीले अनादे अनाखत जुग जुग एक को वेश आदेश वाही गुरू जी का खाल साथ वाहि गुरु जी की फते सत्गुरु गरीब नवाज पाद्शा श्री गुरु गरंच सहब जी दी पावन पवित्र हजूरी बिच सुबाइमान गुरु रूप साज संगत जी ओ आप जी बड़ पागी हो जो के अकाल पुरु गरु गरु बलो मिले इस अमौलक मनुखी जामे नुस्फल कर दिया होया सत्गुरु जी दे दरवार विच पाँच के एलाब प्राप्त कर रहे हो आजदा जो विशा है जब जी सेब विच उनत्ती नंबर पौड़ी है सत्गुरु ने इस अंदर भी जोगिया नाल सिदा नाल वारता लाप्ता वर्नन कीता है एक पासे उना दिया जो निशानिया हन उना दा वर्नन करके फिर आपने बलों आपना सिदाथ आपना रस्ता दस्या है जेमे कि उना दिविच एक पुगत है एक पंडारन है और एक उना कुल संख होंदा उन्हों बजाओ देन है उसनू नाथ कहें देन एक उना दी मंडली दा नाथ होंदा है विशेश जीड़ा सब तो मटा मनने आ जानदा है उन्हों नाथ कहें देन फिर इसमादिया लाला के ते आन जोड जोड के इन अकुल बहुत सारे तरीके सन जिनन द्वारा सरीर विच सुतिया हुई या जिडिया शक्तिया हने रिदिया सिदिया जिनन नू कहिं देने उनन नू इपरकट कर लें दे सन सत्कुरा ने थी बचन कीते कहने लगे ग्यान साड़ा साड़ी पुगत है दया साड़ी पंडारन है पुगत दे अर्थ ने ओ था जा पुगत दे अर्थ कीते विद्वाना ने खान बाड़ा पोजन जहां इस दे अर्थ चूरी भी कीते हन जोगी लोग एबनाउंदे सन उनना दा एक अंग सीजे में साड़े अंदर लंगर है सी लंगर कहे देने और पुगत कहीं दे सो उना वेचे जरूरी है हजूर ने बचन कीता ऐ जोगी राज स्रीर वास्ते ते तुसी पुगत बना लए लोकां तो खान वालियां, चीजां एकथियां करलेयां स्रीर दे निर्वाबा वास्ते बढ़ा कुछ दूसी एकथा कीता है पर तौढ़ी आत्मा दा जो पूजन है ग्यान ओँ तौड़े कुड नहीं है जिना छिर तौड़े कुड ग्यान दा पूजन नहीं आउंदा इद श्रीर दे पोजनने संसारी भी खांदेने तर्मी भी खांदे कोई फरक नहीं है ग्यान दा पोजन तो अड़े कुछ चाईदा है हजूर ने बानी विच इस सुबंद विच बड़े बचन कहे लिए ब्रह्म ग्यानी का पोजन ग्यान ग्यान दे कई अर्थ ने गुरु गरंज सहब जी दे अंदर वैसे मोटे तारते दो तरह दा ग्यान है एक ग्यान है के विद्या नू बढ़ना और उदे अर्थ शिखने ये भी एक ग्यान है एक गुरु गरंज सहब दे विच जदो ग्यान शब्द आंदा है उस ग्यान दा भी वोख्यान किता गया है और ओ जिड़ा अख्रादा ग्यान है किना कुछाई दाए ये भी बाणी बिच दस्या गया है अखर सिखने किने कुछाई दे हनु पाशादा ग्यान किना कुछाई दाए ता सत्कुरा ने बचन कीते बाणी विच कह इन दे अख्री इना को बहुत है जिते नल मन समझ जाए मन नो भूदय ने उना नू नवर्थ कर दा है ओ गयान ता बचन कीते है कि मन समझावन कारने कच वक पढ़िया गयान थोड़ा जा ग्यान पढ़ना चाहिदा है समझ लेना चाहिदा की लिख्या होया है इद अर्थ की बनदे ने सानु गुरू दा हुकम की है उदे विटते आनला के चंगी तरह समझ लेना चाहिदा है एक ग्यान इस तरह दा है उन जिन्नों आज गुरु सहिब कह रहें ने पुगत गियान साड़ा जड़ार सोई दा पुंडारा है लंगर है जा जोगियानों क्या भी तौडे कुल गियान दा पोजन है और तौडे कुल फिर दया है बंड़न दी के आप कले खा जान दे हो लको के खान दे हो इस दों में तो अडे कुल नई हैं दों में चीजह तो तुसे कमजور हो पहला तो अडे कुल गियान ही नहीं है ता एथे जो गियान शब्द बरते हैं जब जी सह्ब दे अंदर पुगत गियान दे अर्थ किसे चीज दी जान कारी हासल कर लेनी प्र थोड़ा जा इन्हों कैन दा यतन करां तांकि ग्यान दे अर्थ समझा जाँ जेमें एक आदमी सुता है ओदे आले दुआले सोना खिल रहा हुए ओदे आले दुआले बहुत सारा तानुपया हुए ओप कूख सुता है नीद विच है तां उन नीद दे अंदर सुपने विच तान लबदा फिरदा है खोज करदा है गरीब है कपड़े पाटे हुए ने तां उधी गरीबी उन सुपने विच नहीं अटेगी जे कुई आये बार हुँ तां उधी बाँ फड़के उन्हों हिलाए तां उस सुपने विच उन्हों कोई तान लबदा है ते उस सुपने दे तान है उधी गरीबी नहीं हटा सकता क्योंकि नीद दे अंदर है पर जेड़ा बारु आया उन्हें वेखिया भी ए सुपता हुए है ते एदे आले दो आले सोना खिल रहे हुए है तां उन्हों सुपने विच उकड़ेगा उधी बाँ फड़के हिलाएगा जदो ओ आदमी जाग पया ते जाग दे आं सार चुमाँ पासे वेखेगा मकान है कमरा है इदर वस्तर पैने इदर सोना खिल रहे हुए है तां जागन नड उन्हों वेना सारिया चीजां दा ग्यान हो गया ग्यान दा अर्थ उन्हें वेख लेआ दिसन नाड ग्यान आगया पा लेआ उसने उस सोने नू शुपने विच नहीं से मिलना जिमें ऐसी ग्यान सिख रहे हैं ऐसी इस सारा ग्यान बड़े ग्यानी ने कोई अंत नहीं है इक गल हरानी दी है कि सिख कौम दे वेच इने व्याख्याकार पहला नहीं सन आज तो सौ साल दो सौ साल पहला पर सिखी ओदों बड़ी परपा कसी पर हुनता बहुत हो गए हुन लिखारियां दी भी कमी नही ग्यान वाना दी भी कमी नही जिड़े इस चीज दे फिलास पर ने ओवी बहुत ने हर एक कारदे वेचे के एक लाइबरेरी भी है और बढ़यां दे कोल ग्यान है पर इस ग्यान ने कुछ शुआरिया क्यों नहीं एक स्वाल है तसली क्यों नहीं दी मनता उसे तरह ही खाली है अंदरों ता फिर सानुक किते पड़चोड कर लैनी चाही दी है किते अंदरों इमानदारी नल खोज करनी चाहिए भिक्किते आपां ये नकली ग्यान राख केता नहीं हंकारी हो गया है जो ठीकता है नहीं सी अखरे कठे कीते सनसे रूँ ता उन्हें ना अपना कोई सवा रहा ना दूजयां दा कोई सवर रहा ता जिमें एक व्यक्ती जेड़ा है जिन्हों रवधास जी ने क्या भी के नर्पत एक सिंगासन सोया सुपने भया पे खारी असी जेड़ा ग्यान सिख रहा है ये सुपने दे विच सुते होई गुरु सहब ने बचन कीता है पहला जाग जाग रे मन जागन हारे अंदर नू जगात हूँ तेरे आले द्वाले बड़ा कुछ खिल रहा होया है तेरे आले द्वाले बड़ी बख्षिश अकाल पुर्ख वैगरूदी ए ब्रहमांड जेड़ा है सारा पर्या होया है पर तुझाग नेर्या सुता हुए हैं मन सोया माया बिशमाद सर्वन सोय सुन निंद विचार रसना सोई लोव मिठे साद नैनो नेंद पर दिष्ट विकार इस सारियां चीजां जेडियां ने इस सुतियां याने तजेडा नाम दा पिंदार है आले द्वाले कि ए जड़ा तुसी नाम कहें दे हो एक किन्ना कू है किन्ने किलो है जहां एदा खात्मा भी हो जानदा है कि नई सत्कुराने क्या नई ए जड़ा ए भी एक खजाना है सच है जिन्ना ने कमाई कीती है उन्ना ने इस चीज नो टजर्बे बेच लियांदा है कि जमें एक संसारी बंदा हर रोज कम करकर कि अपना बैलन्स बना लेंदा बैंक दे अंदर जमा करा लेंदा है ते उदा एक उनु अंदरों है एसास रेंदा है के मेरे कुड़ें ने लख है उदा उन्हों आसरा जा रहींदा अंद्रों पर मेरे कुल इनी माया है बिल्कुल ऐसे तरह जदो तार्मिक बंदा जिन्हों गुरु अमर्दास जीने का हर हर नित जपे हो जीओं लाहा खटे हो दिहाडी जदो हर रोज हर एक दिहाडी हो दिये इस नाम नू कमोंदेया लंग दिये ता एक दिन ओवी अंद्रों अमीर हो जानदा है ते उन्हों यो नाम दा खजाना बिल्कुल दिस दा है इस मेरे कुल है हो नदर परिया होया है फिर हो थे उस बंदे नू कहिंदे भी होने नू बवता नहीं जपना पहिंदा क्योंकि अंदर तान है उन्हों तान नू तान नहीं कमाई जा रहे है जे में अमीर बंदे कम नहीं कर दे उन्हों बेठे हो ने उन्हों दी माया अग़े माया नू होर बदाई जान दी ता जिड़ा इस तरह जाप लेंदा है ओदे अंदर खजाना कठा हो जानदा है तो फिर उन्हों होर नहीं करना पहिंदा आपने आप वदी जानदा है ता एवी एक खजाना है और गुरु सहब नो पुछिया केमेदा है खातमा होंदा है कठ जानदा है कहिंदे नई ना उह मरे ना होवाई सोग देंदा रहे ना चुका पोग पोगदा मतलब पोगणा क्योंकि दुनिया दे पोगदा बहुत ने स्रील दे बड़ी तरह दे पोगने संसार दे अंदर पर इना विच एक नुक्स है इना विच एक कमी है के ना दी मौत हो जान दी है सोग जरूर है कोई शक नहीं है दे विच जरूर है सोग संसार दे विच पर इना दी उमर है जेमें कोई चीज समने है जेमें एक आदमी मंजे ते प्या है ते डॉक्टर कह देन के इनू चलो एदी सेवा करो दो दिन कड जाएगा कईया नू कह देन दे महीने तक चलेगा महीने बाद एदी मौत हो जाएगी ता कईया नू कह देन दस दिना बाद एदी मौत हो जाएगी कईया बारे ये भी कह देन दे भी तेन कू केंटे दी कहानी बची है शरीर दे ओटेस्ट दस देन ताँ एस चाहिए के जदो उना नू ओ श्रीर नू बंदा भेखदा भी एक दिन दा प्रवना है ओदे नाड़ो अपने आप ओदा मोट उट जन दा है भी हुनते चला जाएगा सत्कुरा ने क्या भी देखो इस मूर्ख नू ए नहीं पता अभी जेडियां चीजानों तु चंबड़ें होया नादी उमर कोज केंटे होंदी हर रोज मर जान दियाने सारे पोग मर देने उनना दी उमर कोज केंटे है उदे तो बाद उनना दी मौत हो जान दी है उन मर जान देने पोगां दी शुमापती हो जान दी है फिर उसनों एना सदीव काल ए समझ दा जड़ी गलती कर दे तां सत्गरू ने फिर बचन कीते कि अकाल पुर्ख वैगरू दा जड़ा नाम है ओव एक पोग है पर उस पोग विचते संसार दे पोगां में ज़ फर्क एना है कि संसार दे पोगां दी मौत हो जड़ी है पर अकाल पुर्ख वैगरू दे नाम दा पोग जड़ा खत्म ने उन्दा चुक दा ने देंदा रहे ना चुक ए पोग खत्म ने उन्दा सदीव काल वास्ते है जाईों का वो भी इस सरीर दे चले जानतों बाद वी ओ कैम रहें दा सरीर मर भी जाये बंदे दा इस सरीर नो कुई पाड़ के वी ताहीं शेद दुनिया दे लोगा ने जानम लोगा ने ऐसे सरीरा नो अंदरों चीर चीर के वेखिया चीरिया एनानू और पाई मती दास जी दा स्रीर चीर दिता चीरन लग पे जब जी सहब केंदे अदा पड़े आ सी ता उदा टाइम हो गया जलाद ने क्या मैं रूक नहीं सक्दा ता ए भी ए कसी भी ए पढ़ रहे ने हुनते टाइम भी हो गया पर पाई मती दास जी ने एक बचन क्या कहने लगे आज ये भी वेख ले स्रीर नू चीर लेंगा जब जी सहब नू नहीं चीर सकदा स्रीर चीर सकेंगा स्रीर चीर चीर आ गया दो टुकडे हो गया जब जी सहब फिर भी चली जा रहे है फिर भी नहीं चीरिया गया, थाबत है तां ताई बंद बंद कट के भी वेख्या भी किते हैं, जब जी सही कटिया जाए, थोड़ा थोड़ा हो जाए पर सरीर दे चीरन नाल सरीर दे बंद बंद कटन दे नाल सरीर दी खोपरी तां लाई गई आप जी जान दे हो के पाई तारु सेंग जी दी खोपरी लाईगे खोपरी लाउन दा मतलब की से होर भी ता स्रीर दे अंग है गड़ा भी कटे आ जा सकता से होर भी अंग कटे जा सकता से पर खोपरी क्यों लाईगे क्यों क्यों कें दे सान भी एदे सिर्दे विच गुरू दी मत है बड़ी सक्त उनु कड़ के विखो विचों किते है एदे खुपरी ला दे ओ गुरू दी मत चट देगा पर पाई तारु सेंग ने क्या हो तो अड़ाप लेखा अब इस गुरू दी मत इस मास दी खुपरी तक सीमत नहीं असी आपने ओदों भी रखने है जदों एक खुपरी भी नहीं रहीं दी ओदों भी एक कैम रहीं दी ता ना ओऊ मरें ना होवै सोग अधा खात्मा नहीं अधा ता ओ केड़ा है मैं बेन्ती कर रहे हैं सिएक उधारन के असी अजय जागे कोई नहीं हाँ शुता होया बंदा कर्म का करी जा रहे है जिनाचर जागदा नहीं कोई सुता होया कुछ कर रहे है कोई सुता होया दान कर रहे है जागयाते हैं नहीं सौन दा मतलब वो कहिं दा मैं ए करनाई ते लेनाई ए सौन के किता होया ए ठीक करनाई मिलदा जरूर है पर ओदा जिड़ा टार्गिट है निशाना एक कुई है कि करनाई ते लेनाई दे दे मंगाई सैसा गुना दाद करे दातार ता दानी जीड़ा दान कर रहा है शुता होया गुरु सहीव ने क्या दान जरूर कर पर पहला तु जाग अंदरों मन दी जाग लाया थे वच तु खुबा पयां बेलकुल संसार दे वे शुता होया बिहोश ता सुपने थे वची दान करी जारे हैं सुपने विच कीता होया दान असली नहीं होंदा नकली है सुपने विच ही पाठ करी जा रहे हैं सुपने आदे विच ही तुँ सेवा करी जा रहे हैं सुपने आदे विच ही कथा सुपने विच ही कीरतन सब कुछ ता सुता होया आदमी करदा है थाएं के में पवे सहीब ने बचन कीते ने न कि सा सेवा कीती सफल है सा सेवा ओकेड़ी सेवा है जदो किसे शबदे नाड ए आजाए भी इस तरह दी सेवा इस तरह दा नाम ऐसा नाम ता ओदे अर्थ समझ देने चाहिए भी गुरु साहिब किसे होर नाम दी नाड व्याख्या कर रहे ने उकेंदे ने सेवा ओकर भी गुरु दा मन मने सेवा ओकर सेवा करत होए नेह कामी नेह कामी दा मतलब है सेवा कर कामना ना होए कामना अंदर ना होए करी चल ताँ जदों एक कामना तो खाली करेंगा कोजवी ताँ तिसको होत प्रापत स्वामी स्वामी उन्नों मिलदा है तरीके ने मंगण बाले यां दे कोई चार पदार्थ मंगदा है साथगुरा ने बच्छन कीते सुखमणी सहब दे अंदर चार पदार्थ जे को मांगए साथ जना की सेवा लगए जे को अपना दुख मिटावए हर हर नाम रिदै साद ते आवै जे को अपनी सोबा लो रहा है साद संग ए हो मैं शो रहा है जे को जनम मरं ते डर है साद जना की सरनी पर है ए चार चीजां जेडियाने ए ते साद दा मतलब गुरुम खांदी संगत द्वारा मिल दियाने चार तरह दे जग्या सुमादा ए दे बिच जिकर कीता गया है चार पदार्थ मंगन वाले कोई दुख लग गया सरीरक उदा भी तरीका दस या किवे मिटदा है हर हर नाम रिदैस सत्याव है अपनी वड़ियाई चाहिए दिये तामी तरीका दस या तीजे नंबर दे जग्या सुने जनम मरन तो डर लगदा ए दा भी सत्कुरु जी ने तरीका दस दिता है भी इस तरह करना है ये चार तरह दे जग्या सु जा एक जग्या सु दे मन दिया चार तरह दिया सिटे जाने में उपहला चार पदार्त मंगेगा ओदे तो बाद कोई दोखा है ओदे वास्ते जपेगा तीजे नंबर ते शोबा वास्ते जपेगा वड़ियाई वास्ते चवते नंबर ते ओ जनम मरं तो नविर्ती वास्ते मुक्ती चवंदा है पर साथ कुरू ने क्या ना चवां विच अटक ना जाई माराज तवानू सब तो चंगा कौन लगदा है ना विच कैन लगए जिस जान को प्रभ दर्स प्यासा नानक तांक है बल बल जासा जिननों प्यास है दर्शंदी असल विच्वोई सब तो सिरेदा जग्यासू है ओ पिछलियां चारे मंग भी सकता है कोई शक नहीं क्योंकि जे चारे चार पदार्त चाईदे ने दो खहटा हुणा है वड़े आई चाईदी है जान जनम मरन तो कटके मुग तो ना चांदा है ओ चार चीजां मंग सकता है पर सत्कुरा ने कहे थे रुकीन आए चार मंगन तो बाद पंजवी मी है कोई ओ केड़ी जिस जान को प्रभ दर्स प्यासा जिनूं प्यास है ता पीम चांदनूं गुरु सहब ने एक आसी कड़गी तर पादशा ने जदो उने तेन चार चीजां मंग ले यां सत्कुरा ने क्या कि इंदे गल्ती बहुत वड़ी कर गया है उमर तेरी बहुत है तजर्बा तेरा बहुत छोटा है आया ते तुँ ए सोच के सी के गुरु ता वी सालां दा है मैं ता सट सालां दा मेरे कुछ ते ग्यान जादा ही होगा पर तेनूं पता नहीं के ग्यान उमरा नल नहीं बद दे एक कोई होड़ चीज है ता तुँ पूरा अजे बज़ुर्ग नहीं होया तेरी अकल छोटी है तेनूं समझ नहीं आई मैं सोच यासी बज़ुर्ग आदमी है समझदार होवेगा तुँ तेन चीजां मंग लेए हाथी मंग लेए चांदनी मंग लेए पांजकला शस्तर मंग लेए जे तुँ श्याना हुंदा ते मेंनू मंग लेए मेंनू कहिंदा वे तुसी चाहिए दे उ नाले चीजां आपे आजानी है पर आदमी दी ये हुश्यारी है वो गुरु नू नहीं मंग दा वो गुरु तो मंग दा है ये दे विचो दी बड़ी बड़ी एक हेरा फिर ही है गुरु नाल और इस तरह दे तोखे बाजां दी तरम दी दुनिया में जो बड़ी लंबी कतार है जेड़ा गुरु नू तोखा देना चाहूं दे वो कहिंदे ने सत्गु तो अड़े तो ए चाहिद है तो अड़े तो अचाहिद है ते गुरु साहिब आप थोड़ी उनु कहिंदे भी मेंनू मी सदल है वो चुप करके कहिंदे चल मिल जाएगा और वो कहिंदे उनके जरूर बेकमाल होगी सब कुछ मंगदा है पर मेरे नल गल्द नहीं करना चाहूंदा बंदे दी या आदत है मनुख दी ये कमजोरी है वो दाते तो सब कुछ मंगी जानदा है पर ए नहीं पता उनु भी ग्यान ना होए भी जिदे तो मंग रहे हैं उनु भी कमा भी तुम ही आ पताते है पर उनु पता है भी जे ए आगया ते फिर मन मर्जी नहीं चलनी ये चीजां जेडियां मेंनों मिल गीयां ये ना नों अपनी मर्जीनल वरत नहीं सका गा तहां सत्कुरू ने फिर किते किते गल्भी कई जिथे दाता मंगना है उथे मात भी मांग पहला जे मात नहीं मनगी नां मगी दाता तेरा जीवन तबाह कर देनगी इस करके सत्कुरू ने बचन कीते जिन्ना चिर बंदा जागदा नहीं उदा कोई कर्म लेखे विच नहीं पहिंदा हाँ एजडे कर्म ने गुर्मत दे विच दो विशेश ता उरते जिन्ना विच एक कर्म है सेवा दूसरा है सिम्रन करी जाना चाईदा है पर निशाना एक रखना चाईदा है किसे दिन एना नू कर दियां कर दियां साठा मन जरूर जागए जे मन ओथी सुता है वी साल पहला वी मन दी आदत ओई सी लड़ना चगणना इर्खा निंदिया करनी ते वी साल सेवा भी कर लेई ते ओध इर्खा निंदिया ते द्वैश ओधे तों भी दो चार परसेंट वद गया समझ लेना दा कोई लाब नहीं होया कुछ चीजां मिल जानगी है क्योंकि सेवा विच रिदियां सिदियां ने लकड़ा बाल के देख लो लंगर विच कम करना एदे नल मिल जानगी है चीजां पर ये जोगियां वालियां सिदियां ही हो जानगी है होर कुछ नहीं रहेगा ये सिदा दियां समादियां हो जानगी है भी इने दिन दो महिने लाए अठ कैंटे रोज कियो या जिननों गाल कई पूरी होगी एथों तक ते गाल चली जाएगी पर जेड़ी गाल गुरु सहभ ने कहा कि नानक लेख है एक गाल ओ गाल नहीं आवेगी ओ गाल होर है उन्हों लबनदा जिकर कीता गया गुरु गरंस सहभ नानक लेख है एक गाल होर हो मैं चकना चाक फिर ता ए इस तरे लेना देना चलदा रहेगा बनदा कुमाएगा फिर पाप करके वापस आ जाएगा इस करके गुरु सहभ दा एक सिधात है बनदे कुर तरम दी ताकत बाद वे चावे पहिला ओन्दे कुर गुरु दी मات आवे ने तो पर्त के फिर उना पापा में चपयेगा ने ते पर्त के फिर उसे पाप दी दुनिया बे चला जाएगा पहिला गुरु दी मात आवे फिर इस कुर तान आवे ये बड़ी चंगी गल है तो जिनना तो तानू खोया है पर्मात्माने ओ अना ते बड़ा खुश है One अनू उने चुणया है जिनना तो कुझ ना कुझ उनने खोले है संसार्दा ओ तान खोया कि फिर ओनू लबन वास्ते मेरे कुड़ाएगा टे जिडे उते उत जादा नराज है जहां जेडे जादे निकमे लोग ने उना अनु पदार थां दे उते होर पदार था दे जांदा बे तुसी ये दे बेची डुबे रहो तो अडे बेचे जे समरा था नहीं नाम सुनन दी ता हो पहला पहला ते अंदे सी गुर्दवारे पर कर्मा मी पूरी मता भी तेन चार बारी ता निशान सहीब दे द्वाले भी दो तेन चकर फिर हुकम नामे नों भी नमशकार पर जदो ये थो निशाना पूरा हो गया फैक्टरी चल गई फिर वो बारले गेड तो नमशकार होनी शुरू हो गई ता फिर सहजे सहजे बारले कुल भी कट दी गई कट दी गी एक दिन खतम ही हो गई ता स्थकुरा ने तान दी ते गल कीती है भी तार्मिक बंदा अमीर ता जरूर होवे पर जिनना तो उन्हें तान खोया है उन्हा तियो बचक्छँ है तांकि उतान दे खुसन करके गुरू दे कोड़ा आ गये हैं जिनानों ने संसार दे विच कुझ ना कुझ मार मारी है जां कुझ दुख देता है तां ओ जान के देता गया तांकि इस दुख तो कबरा के मेरे कोड़ा उन गे फिर तो जीवन दे खोज करन गे जिंदगी नू लब लेणगे तां जिंदगी दे विच आया हूँ या रुकावटा नू दुख समझना ठीक नहीं है ओ तां असल विच केर के व्यक्ती नू अपने को लियोण दा एक तरीका है गुरू दा जुगत है के तां क्यों मेरे को लाजन नहीं ता कदी ना हूंदे के ते शिराब खाने विच पह हूंदे के ते नाज का अरविच डिगे हूंदे के ते बारा वजे तक स्वेरे जागया ना जानदा के ते उना दा जुवे का अरविच पह हूंदे के ते सारा दिन ताश खेड़ दे इना चीजां विच जीवन बरबाद हो जान्दा जे तानच उसे तरह कैम रही जान्दा वदी जान्दा ता जिनना ते ओ जादा खुश होंदा है उना नू संसार वलनो कुझ ना कुझ रुकावट पाके अपने वल खेचदा है ते सत्कुरों ने ग्यान दी गल किती केंदे शुपने दे अंदर है ता हुण जे तू इस तरह तुरेया है ता एवी यतन कर के ते तेरा तरम वपार ना बन जाए इनू जगा मननू जदो जागेगा जाग के करके वेखी दसना नहीं पैगा सहिब ने ग्यान दे अर्थ किते कवीर जी ने बचन किता केंदे अंदे आरे दीपक चाईया है एक वस्त अगोचर लही है बंदे कुर ग्यान दा दीवा होना चाईया है है दे कुर सारा कुझ जेडा कुझ बाबा कवीर जी दे कुर सी बाबा फ्रीद जी दे कोल सी नामदेव जी दे कोल है सी इन्हा शारेयां पठताँ दे कोल जेडियां बरखतां सन जेड़ा रास सी ऊसाड़े कोल भी हुण है फ़र फर शिर्फ इन्हाइ ओ जाग पै उन्हाँ जीवन बिछ ग्यान दा दिवा जग पे है जागे थे उन्हाने सूना दिष प्या मिटी छट देती उन्हाने क्या है न संसार छुट गया है कभीर साहभ के थे छूट गई संसारी ago हीरा हाथ चड़िया इदे अर्थ ने हीरा हाथ चड़िया दे अर्थ ने शारम लग गया जिम्हें आपा केने रावे चोला बगया जाने जाने हीरा हाथ चड़े अंदर मौलक कोई चीज गवाची होई है सारे यादे जिम्हें आपा केने आना चेते नहीं उदा कुछ चीज रह गई उदा पता नहीं लग रहा कुछ चीज़ां ऐसी आने जदो बंदा करूं तुरदा है तो सारे याद चीज़ां चेक करदा है कोई रह ना जाए कागज कोई इदर उदर पर कई बारी कोई चीज पोल जाए ओ आ भी जान दा है अंदर एक ओदे तड़की जी चाल दी ये भी कुछ रह गया है कुछ रह गया है फिर लबना है ता जदो ये थे आदमी सब कोई लब लेंदा है सब कोई लब लेंदा है सारा कोई लबन तो बाद पहला माया लब लई फिर परवार लब ले या फिर इज़त लब ले फिर विद्या ओदे लब ले जदो सारा कोई लब लेंदा है अंदरो फिर अवाज होंदी कुछ होर लबन वाला आजे रह गया है अंदर शांत नहीं होंदा अजे जिनना को ले चीजा नहीं आई या होते फिर भी शांत नहीं क्योंकि सेर डाई जा रहे ने लबन वास्ते ता अननो माया नो सब कुछ नो होता है मूर्खता करी जा रहे ने उदे विच बिजी ने विस्त हो ये बैने के जिदन हो जाएगा है ने करोड उदन शांती आजाएगी होता फसे रहें देने लब दे रहें दे इस करके उनना दा मन बवता अशांत नहीं होंदा लब बन वाले आदा जिदे तान नो लब दे तान जिदे जिनना ने इननो फिर लब ले एक दिन पूरा पा ले आओ वचारे जादे परिशान हो जान दे क्योंकि होन ओ सारा कुछ लब ले आते जिदी उमीद सिये दे विचों ओ चीज मिलेगी ओ ग्वाज के होर कम ही कोई ने खाली हो गया बन दा ताहीं जिदे दिमाग दे डॉक्टर ने ओ कहिं दे ना नो बिजी रखो आज जिदे मरीज ने सारे परिशानी दे हो तहाँ ही कहिंदे हो कहिंदे कम वेच लाओ किते पावे ना नू माया किनी किते ये ना नू उल जादे किसे कम वेच जे ना उल जाया ते और बदेगा इना दर डिप्रेशन ये ना नू बिजी रखो क्यों रखो क्यों कि जड़ा कम करना सी कर लिया भी चो मिलया कुछ भी नहीं हुन खार लिया हो गए परिशानी आगे तां एदे ए ओ रहा है जिड़ा अगों जाके बंद हो जानदा है ओ गड़ी है संसार जिड़ा है अगे जाके किसे पस एदा रहा ने निकलदा तां एदा रस्ता शिम्शान काट तक है उस तों अके जाके बंद हो जानदा है सत्कुरा ने ग्यान दे अर्थ कीते कें दे जिन्ना दे अंदर गुरु के शबद द्वारा ग्यान आगया जदों ओ ग्यान दे लाइट आई चन्ण आया इत चन्द दे अर्थ होशने गुरु पूरा पेटियो वड़ पागी मने पया परगासा मन दे विच परकाश आगया मन विच ग्यात आगई मन विच होश आगई इदे थोड़े जहोर अर्थ करने चावाँगा ग्यान क्योंकि आज कल साड़ी काउम विच ग्यान दे अर्थ बड़े गल्त ले जा रहे है छोटे छोटे ट्रेक्ट बना के साड़े सजन जड़े सारी दुनियान पहला कथा बाजिक बनावना चाऊंदे फिर सिख बन नगे उके दे सारे पढ़ लवो सारे अनु दस दे ओवी गल्ना दस देती है उनना ने जड़ियां दसन वाड़ियां नई सन लोग होनु स्वालते स्वाल करी जा रहे हैं यह दे बिच की लिखिया है गल्त कर देता बहुत पहला सिख बनना सी ग्यान अप ही आ जाना सी जिनना को चाहिए दा सी ताउना ने इस इनु ग्यान समझ लाते है होर की अर्थ समझन वास्ते होनगे दो-चार मिंट जिवें जिस चीज दी अंदर जिदे विद्या है ओ ओदे बारे बार ग्यान रखदा है मैं उदारन दे आंगा जिवें ये थे किना कुछ है एक बिजली दा मकैन का है उनु ग्यान है के पख़ा केड़ी पावर दा ओदे बारे ओ ग्यान रखदा है जिड़ा कोड दूजा लकड़दा काम करन वारा है ओ भी उस पख़े दिया के विट है पर उन ओदा ऐसास नहीं होएगा क्योंकि ओदे अंदर ओदा ओदी सार नहीं ओदी विद्या नहीं है ओदे बारे सुता होया है पख़े बारे जिड़ा पख़े बारा है ओ लकड़दा बारे सुता होया है ओदे बारे जागिया नहीं ताँ जिड़ा इस कैमरे बारे जान दा है दे विचकी चल रहे है ओ दे बारे जागया होया है ता जेडा दूसरा मेरे बरगा बैठा होता है नो लोग दा टुकड़े ही समझ दा है ओ दे वास्ते ओ दे बारे सुता होया है ओ दे बारे जागया नहीं है ता ऐसे तरह जदो असी गुरू को आउने आ ते गुरू बारे जागे नहीं हाँ जबे असी जाने आ न उसी कदी बेखना हेमकुंट सहब गए दरबार सहब चले गए पटना सहब गए ता जदो वापस आए उच्छे आ के मेरे आओ थे बहुत चड़ी कला इने परकारदा लंगर सही है उदे उते न ते आन जड़ा है सार के दे विच है उदे पहाड़ियां इस तरह अदियां सन बर्फ एनी है गर्मी एनी है ठंड एनी है जदे जदे विच जदी रुची है उदे बारे जागदा है उदी व्याख्या करदा है पर कोई एक दो आदमी होएगा जड़ा उदे कहेगा भी उस थान ते कि ते गुरू दे चर्न पहे ने ते महसूस होंदा है भी उदे गुरू दियां तरंगां अजे भी हैं जहां महसूस होई यांने जहां कोई कोनेक्शन होया है मेरा कोई सुबंद जुड़ा शबद दे नाल ओ थे मेरा मन जुड़ा नाम दे नाल कोई आदमी हजार बे चोएक की कहेगा नहीं ते रस्ते दे पड़ा गिन देगा फुलाने थां ते एक खादा सी इस होटल बेच रुक गए बहुत महिंगा उटल है इने तो मिड़ा सब कोई इचल दे ना सारा ता जिनाचिर आदमी दी सार अंदरों नहीं न जाग दी एसास नहीं जाग दा गुरू बारे ओ गुरू दे कोड रहें दा हो या भी ओ पालकी विखी जाएगा होर कुछ नहीं वेखेगा सब कुछ गिनदा है ता असी इस बारे अंदरों सुते होया जाग दे नहीं गुरू सहीब ने उदारन भी दिता ओ केंदे ने किसे जिमेदार ने एक देन एक तजर्बा कीता गवासानू दे कुल बहुत ते अमीर भी बड़ा सी ओ चगाउन वास्ते ले गया खेत विच बड़ा सोना का ता उन्हें अपने नौकरनू क्या भी लियाओ सोने दिया मोरा उस का विच खिलार दितिया ते उज़ियां गामा चड़ियां उन्हें सोचे भी सोना बहुत महिंगा है शैद का चड़ के सोना चुगन गियां यह महिंगा बहुत है पर उन्हें गुरु सहीब ने उदारन दिती कहिंदे गामा नू सोने दिसार नहीं की है उन्हें वास्ते का ही जीवन है ता उन्हें ने अपने मून अल सोने दिया मूरा आसे पासे कर लियां तो विचों का चुगलया सोना चड़ देता इसे तरह जीवन दे अंदर स्वासा रूपी नाम रूपी गुरू की बख्षिश मतविच रतन जवाहर मानक खिल रहा हुआ है दे समने ते विच विच माया भी पई है जिवें रेत दे अंदर खंड खिल रही हुए तां ओ कीडी जड़ी है रेत नहीं खाएगी ओ विचों विचों खंड चुण के खा लेगी तां परमातमा संसार दे विची है माया दे अंदर ही है पर ओ आदमी जड़ा की कर दा भी उनू विच्छों विच्छों पासे कर देंदा है ते संसार नू चोक लेंदा विच्छों ता गुरु साहब ने उदारन दिती कैन लगे सोने चोन चोने सोना पाईया चोना कहिंदेने गामा दे चोननू वागनू कहिंदेने चोने सोना पाईया गामा दे चुन दो तुसी कहावेच सोना पादेयो चुन चुन खावेकास वो सोने बारे जागी नहीं गांके में चुके इसलिए जागणा जरूरी है भी साढ़े गुरु कुझ की है सीमत ना रहिए ईमारतां तक सीमत ना रहे केवल लंगरां तक मेले आ तक, यात रामा तक करिये जरूर ये पूरिक ने न सारी या चीज़ां चाहिदियां ने करिये जरूर इना नू तो एथूं तक कैद्यां सीमत ना रहे अपने अखरादे ग्यान तक एवी गुरू दि मत नहीं है युथे तो अगे है मत अपने सवाला जवाबा बिद्थ अपने ख्याला बिद्थ किने सडहे विवाद हो गए सिख कौम दे अंदर जेडा फोन अंदा ओ यह होना चाहिदा यह नही होना चाहिदा यह बाणी क्या नहीं यह है जहां फुलाने गुरु सहीब दा जनम तुसी केड़ी तरीक दा मन देव बाणिया किनिया ने ए गरंत गुरु दा है के नहीं कदी कोई बंदा ए नहीं कहीं दा भी नितनेम किना करना चाहिदा है बाणि किनी पढ़नी चाहिदी है करन वाला कम क्योंकि ओ अवखा है स्वाल करने बड़े सुखे ने जिस बंदे नो कोई भी पता नहीं जेड़ा सिर्फ अजे दास दिन तु गुर्दवारे आया है ओ भी स्वालां दी चड़िला देंदा भी एक ही है ओक ही है आएक पंग्ती किसे ने साड़े ने बंदन वाले ट्रेक्ट लेक के लोकां मेंच उना नो दे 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 ता जिना नो जे उड़ा भी नहीं हो दा पढ़ो ते भी बाद शुरू हो जाए ता होना ने ए जी बाणी है गुरू दी के नहीं ते जे कदी पुचिये भी तुसा कदी जब जी साथ पढ़े आए कहने दे नई है जे ता पंजाबी भी पूरी ने हो दी पंजाबी पूरी हो दी है नहीं ते सिक तर नो बाले सुआल भी करने शुरू कर दे ते जिस रात ही ने गय है किनी बड़ी मूर्खता होएगी एक बंदे ने इंजिनरिंग कीती है उनने पंद्रावी साल गवाय ने अपनी जिंदगी दे वो एक मिशीन बारे चंगी तरह जान दा है ते दूसरा उधे बारे जिनने एक अखर भी नहीं पड़े आचार दिन लाए नहीं उधे उते जाके स्वाल करन लग पे विके में बढ़ी है तुमें नो क्यों चलंदा है ए अवाज क्यों कड़ दी है ए हिल दी क्यों में चलन लग गया ता उधे बारे की कमांगे मूर्खता ही हो सकती है न ता एक गल साधी कौम नो थोड़ी जी ख्याल रखनी चाहिए दिये संसार दी विद्या नाल गुरू नो तोलया नहीं जा सकता ठीक ऐसी पड़े हो मांगे बड़ी चंगी गल है विद्या चाहिए दी है पर जे गुरू गरंस है बारे गुरू पंत बारे गुरू की या जेडिया बाणिया ने जा मरयादा ए एदे बारे स्वाल करने थे पाई बेनती है सारे कम छड़ के दस साल किसे उस ताथ दे पैरा में चुबहो फिर स्वाल करे आजी आ गए फिर कर लेने स्वाल जेने मर जे पर हसी जेड़े रा दी गड़ी दा दुर्वाजा भी खड़काया नहीं ओदे अंदर ले मैल दी व्याख्या करन लग उपए ता समझना चाहिदा है चंगी गाल है दे बारे स्वाल करने पर ओदे बारे पहला दास साल लाने चाहिदेने समझ लाना चाहिदा पूरे दा पूरा लाना चाहिदा सारा सारा दिन ता दस दिन स्टड़ी करके गुरुवा के अरदास करके दस साल ओदेतों बाद चंगी तरह सेखके फिर भी बंदे दावा नहीं बंदा कि मैं दस साल लाए ने जी हुणते मैं जो कुछ कह दिता है मंदना इचाहिदा सारी काउमनों नहीं हो सकता फिर भी याद रखे हो गुरु सहब ने दो सो चारी साल लाए ने दस जामियां में फिर विदावा ने किता फिर भी कह के जो कुछ तूं कहा है मैं कह दिता है जे ठीक है ते परवान कर ली जे गलत दे बख्ष दे जे डे विदवान सान ना पुराने उनना नू पढ़के विखो कर दी पाई वीर सेंग जी ने जिनियां पोथियां लिखियाने उनना दे खीलते ए शब्द लिखे मिड़ते ने जो कुछ मेंनू गुरु सहब ने मात दिती मैं लिखिया है जे यदे विच कोई गलती है पंथ यदी पर चोड़ कर ले जे फिर भी गलती है ते मेंनू बख्ष देना और किनिया मेंन ता किती है उनने असी कहने अभी पंच साल दो साल लाये ते साड़ा फैसला आखरी है ए मनना चाहिए दा सारी कौम नू इस सिखी दा हिसा नहीं इस करके ग्यान दे अर्थ ने गुरु के शब्द नू कमा के फिर मन जदो जाग पे ता जोगियान नू हजूर केंदे ग्यान मन दा जागना साड़ा पोजन है उन्हों सी खांदे हैं अक कई था माते था गुरु नानक सहब सर से गय सन उते बड़े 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 अजेवी गुर्दवारा सहब है सिद सन चली से कट दे सन इदे बिचों पाणी पीले दा हवा दे बिच है ता उन्हों ने फिर एक उस बेड़े उन्हों ने एक शर्त लाइक हैं लगे साड़े नाल चाली देने थे बैठो चला चली सा कटना है ते रोज दा एक ज़ओं मिलेगा तो आनू पाणी दा गिलास सारी बैठ गए गुरु सहीब ने क्या ठीक है उता आप पर मेशर सन बैठ गए चाली दिन लंग गए गुरु सहीब दा जाओं मियो थी प्याए ते पाणी मिय ते जदों बार निकले चेरा चड़ दी कड़ा विच है शबद दे अदार ते हो गए शबद दा एक अदार है खैर सिखी वे चेदी बहुती व्याख्या ने क्यों कि फिर लोग करन लग पें दे रीस कर दे वो बड़ी दूर दी गल है कि जदों व्यक्ति पोजनतों बिना वे कुछ समा जा जिन्ना मर जी समा जी सकदा है स्वास्तों बिना वी रह सकदा होएगा ता ये ता करन लग पता लग दा है जोगी ता बढ़न दे बड़े दावे कर दे बाद में तुसी या देखी ले ऐस सामने सारा कुछ दिन ता चार वी नहीं लंगे चेरे ते है कुछ नहीं खेर मैं ये विवाद विच नहीं पहना चाहूंता ता गुरु साहब उसे तरह निकले हरान हो गए जोगी सारे चेराउना दा टिला होया पे है बिल्कुल मुर जाया होया ता बड़े दर्शन करके हरान होए पुछया की खा रहे हो कोई जेव भोली किते जेव विच बड़ामते नहीं पाए हुनता बड़े तरीके ने बंदा खांदा नहीं गुलू कोज विच रूटी पाके चिड़ा दियो खांदी लोड की है हुनता बहुत सारे तरीके ता किसे ने क्या भी जेवा फोड़के वेखू कि वह बधामते नहीं पाए बापनानक ने विच कि ते कला कला ख़ा के चाली दिन कुझ नहीं सी हो थे तां ओ शवद्दादार सी क्यांकि शवद्द विचों ही सारा संसार पैदा हुए है ज Also Wennly विचों संसार पैदा हुए है सत्गुरु कर सकते जां कुछ होना तो बख्षे जान लोग ता सिदा नू क्या तुसी पुगत बार लीर सोईता त्यार कर ले चूरी बना लें दे खा लें दे चंगियां वद्या सेता हन पर ग्यान दा पूजन तो अडे कुल नहीं है पुगत ग्यान दया पंडारन उना विच एक पंडारन भी होंदी सी कल मैं जिकर कीता सी के काल कुवारी काया जुगत उना दे विच बरताउन वाड़ियां होंदीयां से जिडियां पोजन बरताउंदीयां से ता दया पंडारन ग्यान दा पहला पोजन आजाए फिर दया ही वरतार सकती जेडा बंदा दयालू नहीं न वो तर्म विच स्वार्थी है प्रापत उन्हें कर लिया है देणानी चौँदा वो किसे वास्ते कुझ नहीं कर सकता बंद है अपने आप विच फस्या होया किसे दी सेवा नहीं कर सकता ता किसे मितर ने परलोक विच सुनेया कर लिया किसे नू एक कहाणी है समझन वास्ते उन्हें क्या ये थे जिनना ने कला आपने वास्ते कीता है उन्हें बहुत ही थाने मिल दी ये थे उन्हें थान मिल दी जिनने दूजियां वास्ते कुझ कीता है ता अपने आप वेची सब कुछ नू बंद करी रखना ये भी एक तरह दी दया तो रहत गुरु सहीब ने क्या साथे विच दया है पंडारन असी जो कुछ सानू रब देंदा है बंड देने होर दे देंदा है ता कट-कट वज़े नाद जेडे लोक शिद सान एक नाद वज़ रहे है एक संगीत वज़ रहे है वोई सड़ा नाद है फिर केंदे आप नाथ नाथी सब जांकी जिवें तुसी एक नाथ बनाँ देओ ते सारा जेड़ी मंडली है उनादी नती हुई रहे हैं दी पाब ओदे हुकम बे चल दी है पर एते नाथ आप नाथ असी अपने आपे नू नाथ बना ले है गुरू के शब्द नू नाथ बनाया है मालक बना ले है जीवन दा नाथी सब सब दा अर्थे सरीर दियां सारी शक्तियां पंजबिकार ग्यान इंदरे कर्म इंदरे एदे सारे न थे उयने गुरू के शबत दे पाब ओदे कंट्रोल दे अंदर आगosphे ने आप नात नाती सब जाकी ते तुसी जीडियां सिधियां कर दे हो के रिदियां सिधियां कठियां कर लें दे रिद सिध अवरां अवरां दा अरते तर्म तो हीन बंदयां दा स्वाद है रिदियां सिधियां कठियां करनियां हाथ दर किता ते एक क्रोड दियां दथियां डिगपेयां बहुत वड़े सिधने जी बहुत वड़े सादू माया नाळ सी तर्मी लोका नू तोल ने वे ओ चले गए जी खजाने विचों के निकले आबाद विच माया निकली ये ना पैसा निकले आए तो ते थे पुझी पतियां को लोस्तों भी जादा है की फर्क पैगया पर तरमनों गिनना है ते गुरु गोविन सिंग दे जीवननों पढ़के वेखो चले गए सब कुछ बार देता ते कोड़ें दे सुधागर सान उए दर के दे उन्हादी माया रेंदी सी उदार रेंदा सी उदार चुके आँ सी माया रेंदी सी उन्हाने आके क्या माराज माया मंगनते दिलता नहीं करता पर सी वपारीया कोड़े दे के ऐसी बाद विच तुसी किला छट देता सत्कुनाने क्या होनते है नहीं किन्ना महान गुरु होवेगा जिदे कोड उदार लौन ली भी पैसे नहीं दूसरे पासे उन्ना नु तोलना जिना दे जान तो बाद भी माया निकल दी है कठा किता हुए है आजता है नहीं फिर उन्ने अत जोड़ देते पठान सन कहने लगे चलो ठीक है तुसाए नहीं कुर्बानी कीती असी भी इसा पादेने फिर एक ख्याल आया सिख नु बलाया कहने लगे कागज लिया कागज ते एक हुक्म ना मालिक देता असी एन्ना दी माया देनी है साड़ा पंत जदो तकड़ा हुएगा जदो दे कुर माया हुएगी इन्ने पैसे देने ने उदार ला देना ओ माया बाद विच सिंगा ने वापस केती हो ना दे खान दानो बाद विच लाई किते रखिया जोड़के कुछ कलगी तर बादशाने किते नहीं रखिया कुछ बचाया नहीं और उदार चुक चुक के तरमदे कम की थे एश इशरत नहीं कीती अपनी केबल वैसे चड़दी कला विच रह पर एश नहीं परवा किती के माया नाड़ी मैं सब कुछ करांगा उदे तो बिणा में उसे तरह रह ताँ एश दाथ उनाने अगे भी देती फिर केंदे रिद से अबना साद एश चोटे लोकां दे सुआद ने तरमतों हीने वैसे रिदियां सिदियां अपने आप नाम दियां दासियां ने संजोग बिजोग दो कार चलावें लेखे आवें पाग जिमें जोगियां दे कुछ अगे पैरो कार उंदे सान उना दे कम चलाउंदे सी सतकुरा ने क्या संजोग दे बिजोग साथे दो में कम करी जान देने जिते साथा संजोग बन दा हो ते सान नों मिल जान दा है जदो साथा बिजोग उन दा हो तो साथे कुड़ों को चला भी जाए ताम ही नहीं दो में चलाई जा रहे ने कम संजोग बिजोग तो एक कार चलाव है तां संजोग जड़ा है गुरू के शब्द नड़ वद्द है सेवा नड़ जादे हो जाना बिजोग कट जाना है तां संजोग ते बिजोग आउना ते जाना माया ते संजोग ते बिजोग दो में है ये आउना जाना चलदा रिंदा है एक कम चला रहे ने लेखे आवे पाग प्रालबत जेडियों लेखे बिच्वंदी है अदेश ते सह आदेश आदेश आद अनील अनाद अनाहत जुग जुग एको वेस एशब्द बार बार पिछे आया है एक दिन सारा समय दिव्याखिया इना चार दिना विच किती जाएगी अदेश दे अर्थ कीन थी जु आओ एक दो मिट वास्थे गुरू शब्द ननाश पाईए सारहान किर्पा करने वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू